हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का jago_study_channel में। दोस्तों आज के इस video में हम लोग हिंदी नामों को अंग्रेजी में लिखना सिखाएंगे। जी हाँ दोस्तों, हिंदी नामों को अंग्रेजी में लिखने का सबसे आसान तरीका आपको इस video में बताएंगे, तो आप video को अंत तक और ध्यान से ज़रूर देखिएगा। देखिए दोस्तों, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो अपना नाम जो है अंग्रेजी में नहीं लिख पाते हैं, ठीक है, या फिर अपने मम्मी पापा का नाम जो है अंग्रेजी में नहीं लिख पाते हैं। उन बच्चों के लिए ये video जो है बहुत ही खास होने वाला है, ठीक है। जो बच्चे इस video को पूरा देख लेंगे उनको जो है किसी का भी नाम अंग्रेजी में लिखने के लिए कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो इस video को ध्यान से देखिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं video को। सबसे पहला नाम है हमारा राधा, ठीक है। राधा को हम लोग अंग्रेजी में लिखना सीखेंगे। तो राधा का पहला लेटर क्या है दोस्तों, र है, ठीक है। र से क्या होता है, आर होता है। यरलो में आप लोग पढ़े होइएगा, वाई से य, आर से र, ठीक है, वहीं आर है यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। तो र से हमने आर लिख दिया। इसके बगल में आकार लगा हुआ है, एक डंटा लगा हुआ है, इसके बदले में आपको ए लगाना है। कहीं भी आपको आकार दिखे और उसके बदले में आपको ए लगाना है। उसके बाद है धा, तो ध का क्या होता है दोस्तों, डी एच से ध होता है, आप लोग पढ़े होइएगा तथा दादा में, ठीक है। डी एच से ध होता है और इसके बदले में आकार लगा हुआ है, इसके बदले में ए लगाएंगे, ठीक है। समझ गए दोस्तों। इसी प्रकार से आपको जो है किसी भी नाम को अंग्रेजी में लिखना है, ठीक है। अब चलिए दूसरा है दोस्तों रानी, ठीक है। रानी का रा है, ठीक है। तो रा का हमने यहाँ पर पहले से लिख करके रखा हुआ है आर ए, इसको हम लिखेंगे। उसके बाद है न दीर्घई, ठीक है। तो न का क्या होता है, तथा में आप पढ़े हुए, न का क्या होता है, एन होता है, तो एन लिखेंगे। और इधर से आपका घर बना रहता है दोस्तों, तो उसके बदले में डबल ई लगाना है, ठीक है। यानी इस साइड से घर बना है तो डबल ई लगाना है, अगर इस साइड से बना रहता तो हम आई लगाते। जैसे आप लोग ककहरा में पढ़े होइएगा दोस्तों, क हर सही, यानी इधर से लगा है तो आई लगाएंगे और इधर से लगा रहे तो डबल ई लगाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो नौ में क्या है दोस्तों, इधर वाला है यानी दीर्घई है, तो हम यहाँ इसके लिए क्या लगाएंगे, डबल ई लगाएंगे। तो हमने यहाँ पे लगा दिया है, ठीक है। तो ये आपका रानी हो गया। पोस्टर में यानी थंबनेल में आप लोग देखे होइएगा दोस्तों, आर ए एन आई हमने लिखा है, ठीक है। ऐसे ही बहुत सारे लोग लिखते हैं, लेकिन ये बिल्कुल गलत है दोस्तों। आप जब जब भी लिखेंगे आप रानी को ऐसे लिखेंगे, ठीक है। अब चलिए तीसरा नाम क्या है दोस्तों, मोहन है, ठीक है। म से, म से क्या होता है दोस्तों, एम होता है। प फ ब में आप पढ़े होइएगा, म से क्या होता है, एम होता है। आकार है और एकले है, इसके बदले में क्या होता है दोस्तों, ओ होता है, ठीक है। जैसे आप ककहरा में पढ़े होइएगा दोस्तों, देखिए आकार है और एकले है तो उसके बदले में क्या है, ओ है। अब क है तो क के बदले में तो के रहबे करेगा आपका। जैसे यहाँ पे म है, क के जगह पर क्या है, म है, ठीक है, तो एम लगाएंगे। और आकार है एकले के बदले में क्या है, ओ है, तो ये आपका मो हो गया। अब ह है, ह से क्या होता है, एच होता है। अब देखिए ह कहिएगा तो ह के साथ लास्ट में आपका अ का भी उच्चारण हो रहा है, ठीक है। अब देखिए अ, अ से क्या होता है दोस्तों, आप लोग अ पढ़े होइएगा, अ से क्या होता है, ए होता है, ठीक है। तो ह कह रहे हैं तो अ का उच्चारण हो रहा है तो ये अ एच के साथ हम एल भी लगाएंगे, ठीक है। यानी ह, ह कहने के बाद लास्ट में अ का उच्चारण हो रहा है और अ का मतलब ए होता है, ठीक है। अ आप पढ़े होइएगा अंग्रेजी में, अ का मतलब क्या होता है, ए होता है। तो मो ह हो गया और न, न का मतलब होता है एन, ठीक है। तो हमने यहाँ पर मोहन लिख दिया है। अब चौथा नाम क्या है दोस्तों, श्याम है। श्याम को भी हम आसानी से लिखना सीखेंगे। यरलो में आप लोग तलाबे स पढ़े होइएगा, तलाबे स से क्या होता है, एस एच से, एस एच से तलाबे स होता है, ठीक है। और यहाँ पर आधा तलाबे स है तो यहाँ पर ए नहीं लगाएंगे हम, ठीक है। यानी स, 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 स कहिएगा तो अ का उच्चारण नहीं होगा, यानी आधा स है। अगर पूरा स रहता, रहता ना तो ए का उच्चारण होता तो इसके साथ हम ए लगाते, लेकिन ये आपका आधा स है, ठीक है। यानी यरलव का तलाबे स है, तो यरलव का तलाबे स में क्या होता है, एच एस एच से तलाबे स होता है। तो स के बदले में हमने एस एच लिख दिया है। उसके बाद य है, ठीक है, वाई से य होता है यरलव में। उसके बाद आकार लगा हुआ है तो इसके बदले में ए लगाएंगे, ठीक है। आकार जब भी लगा रहा है उसके बदले में आपको ए कहीं भी लगाना है, ठीक है। म है तो म से क्या होता है, एम होता है। श्याम हो गया। देखिए कितना आसानी से हम लोग लिख रहे हैं, लिख रहे हैं, ठीक है। इसी प्रकार से आपको भी लिखना है दोस्तों। अब चलिए पांचवा नाम है कृष्णा। अब देखिए क है तो इसके बदले में हम के लिखेंगे। क से के पढ़े होइएगा, क का क्या अंग्रेजी होता है दोस्तों, के होता है। अब इस तरीके से है क्री है, ठीक है। तो क्री का मतलब होता है आर आई, ठीक है दोस्तों। क्री का मतलब क्या होता है, आर आई होता है। यह मुधाने सा है, ठीक है। तो मुधाने सा का अंग्रेजी क्या होता है, एस एच होता है, ठीक है दोस्तों। तो एस एच हमने लिख दिया। आधा मुधाने सा है तो सिर्फ एस एच लिखेंगे, अगर पूरा रहता तो हम ए भी लगाते, लेकिन आधा है। अब देखिए नौ है तो नौ है यानी अण है तो इसका एन होता है, ठीक है। इसके साथ इस साथ आकार लगा हुआ है तो ए भी लगाएंगे इसमें, ठीक है। कृष्णा, देखिए कृष्णा हमने लिख दिया है अंग्रेजी में, ठीक है दोस्तों। अब चलिए छठा नाम की ओर बढ़ते हैं। छठा नाम क्या है दोस्तों, किताब है, ठीक है। ये वस्तु का नाम है। हमने यहाँ पर जो है यहाँ से यहाँ तक हमने नाम को लिखना सीखा है और यहाँ पे वस्तु का नाम आ गया, ठीक है।
चलिए इसको भी लिखना सीखते हैं। क क का क्या लिखेंगे? के लिखेंगे। और क हर सही है, इधर से है, नौ में इधर से था तो हमने डबल ई लगाया था, यहाँ पर इधर से है यानी हर सही है, तो इसके बदले में हम क्या लगाएंगे? आई लगाएंगे दोस्तों, ठीक है। की हो गया, क हर सही हो गया। अब तो है, टी से त होता है, तथा तो मैं पढ़ गया टी से त, इसके साथ आकार लगा है तो ए लगाएंगे, ठीक है। किता, किता हो गया। अब ब है, बी से ब होता है, ठीक है। प फ ब में आप पढ़ेगा बी से ब होता है, तो किताब हमने लिख दिया, ठीक है दोस्तों। इसी प्रकार से किसी भी नाम को या फिर किसी भी वस्तु के नाम को आप हिंदी नाम को अंग्रेजी में लिख सकते हैं। इस video को देखने के बाद जो मैंने प्रोसेस बताया है उसी प्रकार से भी आपको भी लिखना है, ठीक है। अगर आपको यह video पसंद आता है दोस्तों तो video को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे दोस्तों आप नए आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको इसी तरह का video इस चैनल पे मिलता रहता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।